नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे थे और जिसमें हमने रीतिकाल के बारे में पढ़ा था। सबसे पहला जो उपविभाजन होता है रीतिकाल का, सबसे पहले उसमें रीतिबद्ध काव्य को लिया जाता है और रीतिबद्ध काव्य को लगभग हमने कंप्लीट कर लिया था और उसके जितने भी महत्वपूर्ण कवि थे और उनकी जो जो भी कृतियाँ थी उन सब के बारे में हमने discuss कर लिया है। पूरे के पूरे छः लेक्चर हमारे उसके ऊपर बने हुए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप एक बार उन्हें भी देख सकते हैं। तो देखिए, उन लेक्चर्स में हमने रीतिकाल से संबंधित कि किस तरीके से प्रश्न पूछे जा सकते हैं और किस तरीके से उसका विभाजन अलग अलग तरीके से किया है, चाहे आपका काव्यांग निरूपक के आधार पर हो या फिर आपके जो महत्वपूर्ण कवि हैं उनके आधार पर हो। तो ये सारी चीज़ें हमने discuss कर ली है, कौन ज़्यादा महत्वपूर्ण है कौन कम है, ये चीज़ें भी हमने अच्छे से उसमें बता दी हैं। तो आज हम इसका जो दूसरा पार्ट है, देखिए रीति सिद्ध काव्यधारा, उसको हम पढ़ने जा रहे हैं। तो आज हम जो रीति सिद्ध काव्यधारा में, ऐसे तो आपका सबसे जो प्रमुख नाम माना जाता है रीति सिद्ध कवियों में, वो किसका है, वो बिहारी का आता है। लेकिन बिहारी को हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, पूरा का पूरा लेक्चर हमारा बिहारी के ऊपर होगा। आज हम जो रीति सिद्ध अन्य कवि हैं, कुछ ना कुछ और कवि भी ऐसे हुए हैं जिन्होंने रीति सिद्धात्मक जो कृतियाँ रची हैं, तो उनके बारे में हम आज विस्तार से जानेंगे कि कौन-कौन से बिहारी के साथ ऐसे कवि हैं जो रीति सिद्ध काव्यधारा के अंतर्गत आते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और सबसे पहले हम देख लेते हैं रीति सिद्ध काव्य है क्या। हालांकि हमने रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीतिमुक्त काव्य को पहले ही लेक्चर में जब हम रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे अच्छे से वहाँ पर बता दिया था कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं और किन को रीति सिद्ध कहा जाता है, किन को रीतिबद्ध कहा जाता है। तो अगर हम यहाँ पर थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा गया है कि रीति सिद्ध काव्य मानसिकता के स्तर पर रीतिबद्ध काव्य के ही समान है। तो जो रीति सिद्ध और रीतिबद्ध है वो दोनों दोनों क्या है, लगभग एक तरीके से सेम सेम ही है, लेकिन थोड़ा सा इसमें अंतर क्या है, देखिए इस तरह के कवियों ने काव्यशास्त्र के सिद्धांत या लक्षण प्रस्तुत नहीं किए हैं। जो लक्षण किसने प्रस्तुत किए थे, जो रीतिबद्ध कवियों ने किए थे, वो इन्होंने थोड़े से उसमें प्रस्तुत नहीं की है। केवल इन्होंने क्या किया, कविताएं लिखी और यह कविताएं वस्तुतः काव्यशास्त्र के लक्षणों को ध्यान में रखकर ही लिखी गई हैं। तो देखिए पहली चीज़ ये क्या कह रहा है कि लक्षण प्रस्तुत उन्होंने नहीं किए, जो सिद्धांत हैं पाश्चात्य, सॉरी जो हमारे संस्कृत काव्यशास्त्र हैं, ठीक है, जो भारतीय काव्यशास्त्र है, उसके सिद्धांत उन्होंने लक्षण प्रस्तुत नहीं किए, सिद्धांत और लक्षण, लेकिन उन्होंने कविताएं लिखी और उन कविताओं में उन्होंने क्या चीज़ की है, जो काव्यशास्त्र के लक्षण थे उनको उन्होंने ध्यान में रखा है। मतलब जो हम पहले भी बात कर रहे थे कि दोनों चीज़ों में इन्होंने क्या किया है, समन्वय स्थापित किया है, जो आपके रीति सिद्ध कवि हैं, क्योंकि ये कवि कर्म में कहा जाता है इनको कि ये सिद्ध थे, इसीलिए इनको माना जाता है कि ये रीति सिद्ध थे। इन्होंने उस रीति को या उस लक्षण को जो काव्यशास्त्र में थे उनको तो रखा, लेकिन उन्होंने अपने जो कवि कर्ण कर्म है उसको ज़्यादा महत्व दिया है, तो इसीलिए इनको रीति सिद्ध कवि कहा जाता है। ये चीज़ इनके बारे में महत्वपूर्ण है। तो समन्वय स्थापित किया इन्होंने, ये चीज़ ध्यान रखना आपने। नेक्स्ट देखिए कि रीति काव्य की विशेषताएं जैसे राजाओं की प्रशस्ति और श्रृंगारिकता रीति सिद्ध काव्य में भी देखने को मिलती है। तो ये चीज़ भी, तो यहाँ पर भी थोड़ी सी सिमिलरिटी ही मिलती है किससे, रीतिबद्ध से इसमें। क्यों? क्योंकि जो विशेषताएं जैसे राजाओं की प्रशस्ति या राजाओं की प्रशंसा करना, फिर जैसे श्रृंगारिकता है, ये सारी चीज़ें तो रीतिकाल में रही ही रही। तो इसी के चलते विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इनको क्या कहा था कि ये आपका श्रृंगार काल है, और श्रृंगारिकता ठीक वैसी ही जैसी किसमें थी आपके रीतिबद्ध काव्य में देखने को मिलती है। तो ये चीज़ें भी उसमें सिमिलर हैं। अगर हम प्रमुख रीति सिद्ध कवियों की बात करें, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि प्रमुख नाम जो है वो बिहारी का ही आता है इसमें, और ज़्यादातर फोकस हमें बिहारी के ऊपर ही करना चाहिए। लेकिन ugc net की परीक्षा में हम दूसरी चीज़ों को या जो गौण प्रवृत्तियां हैं, जो गौण साहित्यकार हैं, उनको कभी भी नकार नहीं सकते। ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए पूरा का लेक्चर आज हमारा क्या है वो इन्हीं अन्य कवियों के ऊपर है। बिहारी को हम नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो देखिए इसमें सबसे पहले सेनापति का नाम आता है। हालांकि सेनापति को आपने देखा होगा कि हम कुछ विद्वान जो है भक्तिकालीन जो सगुण काव्य है उसके अंतर्गत भी रख देते हैं, है ना, राम भक्ति काव्य के धारा के अंतर्गत, या फिर जो गौण प्रवृत्तियां हैं उनके अंतर्गत इनको रखते हैं। लेकिन यहाँ पर हम इनको रीति सिद्ध कवियों के अंतर्गत रखेंगे। आगे है देखिए बेनी, तो इनका जिक्र भी किसमें होता है, रीति सिद्ध कवि में होता है। फिर कृष्ण कवि हैं और उसके बाद रसनिधि और पजनेश इत्यादि। और इसके साथ ही साथ वृंद कवि जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, उनके बारे में भी थोड़ी सी चीज़ें हम आज इसके बारे इस लेक्चर में जानेंगे। तो ये महत्वपूर्ण या प्रमुख जो रीति सिद्ध कवि हैं इनके बारे में हम आज विस्तार से पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं इसमें जो आपके प्रमुख रीतिबद्ध रीतिसिद्ध कवि हैं सेनापति। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा कि जो सेनापति हैं, देखिए ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनको स्थान दिया है आपके जो भक्तिकालीन फुटकल जो रचनाएं आती हैं उनकी, जो भक्तिकाल में छः उनके प्रकरण हैं, तो इनका जो आखिरी प्रकरण है उसमें देखिए सगुण भक्ति वाला, जिसमें भक्तिकाल की जो फुटकल रचनाओं जो फुटकल रचनाएं हैं, इस प्रकरण में इन्होंने क्या है इनको स्थान दिया है, है ना, सगुण भक्ति के अंतर्गत। किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। हालांकि इनका जिक्र कहाँ पर किया जाता है, रीति सिद्ध कवियों में भी किया जाता है। तो ये कहाँ के रहने वाले थे? अनूप शहर के रहने वाले और कान्यकुब्ज, कान्यकुब्ज ब्राह्मण ये माने जाते हैं। देखिए अनूप शहर और कान्यकुब्ज ब्राह्मण, ये चीज़ें कई बार पूछी जाती हैं एग्जाम में, और खासकर इनको राम काव्य के लिए ही जाना जाता है। तो इसलिए शायद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इन्होंने, शुक्ल ने इनको कहाँ पर रखा है आपका जो फुटकल रचनाएं हैं भक्तिकाल की, उनके अंतर्गत इनकी रचनाओं को रखा है। और इनका जन्म है देखिए पंद्रह सौ एटी नाइन, नवासी के आसपास, ठीक है। आगे देखिए कि सेनापति को रीतिकालीन कवियों में प्रकृति वर्णन की दृष्टि से अद्वितीय कवि माना जाता है। तो ये चीज़ इनके बारे में बहुत बार पूछी जाती है कि रीतिकालीन कवियों में प्रकृति वर्णन की दृष्टि से अद्वितीय किसको कहा जाता है, तो ये सेनापति ही है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल इनके संबंध में कहते हैं देखिए कि ये बड़े सहृदय कवि थे, ऋतु वर्णन तो इनके जैसा और किसी श्रृंगारी कवि ने नहीं किया है। इनके ऋतु वर्णन में प्रकृति निरीक्षण पाया जाता है। तो देखिए इसको अलग अलग करके भी पूछा जा सकता है, ये बड़े सहृदय कवि थे, ये किसके लिए कहा, या फिर ऋतु वर्णन तो इनके जैसा और किसी श्रृंगारी कवि ने नहीं किया है, ये किसके लिए कहा है, या फिर आखिर वाली पंक्ति आपको दे दी जाएगी और पूछा जाएगा कि ये किसने किसके संबंध में कहा है। तो ये सेनापति के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, प्रकृति वर्णन में ये अद्वितीय थे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इनकी जो रचनाएं हैं वो ज़्यादातर नहीं मिलती हैं हमें, सिंपल दो ही रचनाएं हैं इनकी, कवित रत्नाकर और काव्य कल्पद्रुम। तो ये इनकी दो महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती है। कवित रत्नाकर, जैसे मैंने पहले भी कहा आपको कि ये रामकथा का वर्णन इसमें देखने को मिलता है और इसमें पांच तरंगें और तीन सौ चौरानवे छंद हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखना इसके बारे में ज़रूरी है कि रामकथा के अंतर्गत आती हैं ये, है ना, और इसमें पांच तरंगे और तीन सौ चौरानवे छंद, ये भी आपने याद रखना है। जो इनका दूसरा ग्रंथ है देखिए काव्य कल्पद्रुम, इसको माना जाता है रीति ग्रंथ। तो रीति वाला ग्रंथ क्या है इनका, काव्य कल्पद्रुम को ही माना जाता है। तो ये दो महत्वपूर्ण रचनाएं ही इनकी उपलब्ध होती हैं, इसके अलावा इन इनसे संबंधित कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। और एक जो चीज़ इनके संबंध में कही जाती है इनकी काव्य रचना के संबंध में, कि इनके काव्य में श्लेष चमत्कार देखने को अधिक मिलता है। तो ये भी इनकी महत्वपूर्ण विशेषताओं में से एक विशेषता मानी जाती है। तो ये था पूरा का पूरा आपका सेनापति के संबंध में जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर इसके अलावा भी कुछ और चीज़ें हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और आप चाहते हैं अगर कि इसकी पीडीएफ आपको मिले या फिर इस लेक्चर से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनको आप फिर से एक बार रिकॉल करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। चलिए अब हम देख लेते हैं जो दूसरे कवि हुए हैं रीति सिद्ध, तो ये नाम है रसनिधि का। तो देखिए रसनिधि जन्म इनका 1603 और मृत्यु 1660 के आसपास मानी जाती है। और इनका जो वास्तविक नाम या मूल नाम था देखिए पृथ्वी सिंह था। तो यहाँ से इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस रीति सिद्ध कवि का मूल नाम पृथ्वी सिंह था, तो ये थे रसनिधि। इस तरीके से भी आपने प्रश्न याद रखना है। हर तरीके से जिस एंगल से आपको लग रहा है कि प्रश्न बनने की संभावना है उसको वैसे ही याद कर डालना है, तभी हम अपने लक्ष्य के बहुत करीब होंगे। नेक्स्ट देखिए कि ये दतिया के एक जमींदार थे, इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल होती है, इसके अलावा कोई ज़्यादा इनके बारे में भी हमें वर्णन देखने को कहीं भी नहीं मिलता है। इनकी जो महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि इन्होंने बिहारी सतसई के अनुकरण पर क्या किया, दोहा संग्रह जो लिखा इन्होंने रतन हजारा शीर्षक से इसकी रचना की इन्होंने। और रतन हजारा इसमें क्या है, अधिकांश दोहे नीति, श्रृंगार और भक्ति के हैं। तो देखिए किन किन चीज़ों के हैं इसमें, दोहे नीति के हैं, श्रृंगार के हैं और भक्ति के हैं और रत्न हजारा इनकी जो प्रमुख रचना मानी जाती है, जो इन्होंने किसके अनुकरण पर लिखी थी? बिहारी सतसई के अनुकरण पर। और मैंने आपको पहले भी बताया था बताया था कि सतसई की जो रचना है वो कहाँ से माननी शुरू हो जाती थी? आपके जो कृपाराम की हित तरंगिणी है वहीं से ही मानी जाती है। और सतसई से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है आपका रीतिकाल से संबंध में कि किस रीतिकालीन कवि ने सतसई लिखी है और किसने नहीं लिखी है। ये चीज़ मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि इसको आप ज़रूर फोकस कीजिएगा। तो देखिए, रत्न हजारा के अलावा इन्होंने रसनिधि सागर भी लिखा। इस रचना पर फारसी का प्रभाव माना जाता है। तो दूसरी इनकी रचना है देखिए रसनिधि सागर, और प्रभाव किसका है इस पर? जो फारसी भाषा है उसका प्रभाव देखने को मिलता है। इसके अलावा जो अन्य इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं, विष्णुपद कीर्तन, गीति संग्रह, कवित है ना, बारहमासा और हिंडोला। तो ये इनकी अन्य रचनाएं हैं। इनके बारे में हो सकता है कभी पूछ लिया जाए तो आप एक बार इनको भी ज़रूर देख लें, ठीक है। हालांकि उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण इनकी जो महत्वपूर्ण जो रचना है वो आपकी रत्न हजारा और रसनिधि सागर ही हैं। इसके अलावा जो गौण रचना है इनकी वो ये ये हैं। नेक्स्ट है देखिए तीसरे जो आपके रीति सिद्ध कवि हैं निवाज। तो 1680 में इनका जन्म माना जाता है और ये अंतर्वेद के ब्राह्मण थे। तो अंतर्वेद कहाँ को कहा जाता है ये हमने पहले discuss कर लिया था, है ना, जब हम अंतर्वेदी भाषा के बारे में पढ़ रहे थे, किसको कहा जाता है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो पन्ना नरेश छत्रसाल के आश्रय में ये रहे हैं। ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है कि कहाँ के नरेश छत्रसाल के आश्रय में रहे, ये पन्ना नरेश के, ठीक है। अगर इनकी प्रमुख रचनाओं की बात की जाए तो शकुंतला नाटक, तो ये नाटक है, कौन मानते हैं इसको नाटक? जो आपके डॉक्टर नगेंद्र हैं वो कहते हैं कि ये नाटक नहीं है, लेकिन अधिकतर विद्वानों ने यही चीज़ मानी है कि ये क्या है, एक नाट्यकृति है, ठीक है। और इसमें देखिए दोहा, चौपाई और स्वैया आदि छंदों का प्रयोग इसमें देखने को मिलता है आपके शकुंतला नाटक में, ठीक है। इनके इनके संबंध में इतनी ही जानकारी उपलब्ध है और इनकी अन्य कोई रचनाएं मालूम नहीं पड़ती हैं कि इन्होंने और भी रचनाएं रची हैं। चौथे कवि इसमें जो रीति सिद्ध कवि हैं देखिए वृंद, पूरा नाम इनका वृंदावन था और ये जोधपुर के रहने वाले थे, ठीक है। तो ये इनके संबंध में कहा जाता है, ठीक है। आगे देखिए इनके जो आश्रयदाता थे ये औरंगजेब और किशनगढ़ के राजा राज सिंह थे। तो ये दो लोग इनके क्या थे, आश्रयदाता थे, इनके आश्रय में रह, रहे ये। और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए बारहमासा, ये इन्होंने सोलह सौ अड़सठ में लिखी थी और इसमें बारह जो महीने होते हैं साल के उनका इसमें वर्णन किया गया है बारहमासा में, ठीक है। सिक्सटीन सिक्सटी एट में लिखा था। और भाव पंचाशिका इन्होंने सोलह सौ छियासी में लिखी है। और भाव पंचाशिका में देखिए इन्होंने क्या किया है, श्रृंगारों के विभिन्न भावों का वर्णन देखने को मिलता है आपका भाव पंचाशिका में। जबकि नैन पचीसी ये भी सोलह सौ छियासी में ही लिखी थी। और नैन पचीसी में इन्होंने देखिए जो नैन का मतलब होता है आपका आंखें, ठीक है, और आंखों के द्वारा प्रकट जो विभिन्न भाव होते हैं उनका इसमें इन्होंने वर्णन किया है नैन पचीसी में, या यूँ कहें कि नेत्रों द्वारा प्रकट विभिन्न भावों का वर्णन किसमें है, नैन पचीसी में है। पवन पचीसी, तो पवन पचीसी में देखिए जो छह ऋतुएं हैं हमारी उनका छप्पय छंद में वर्णन किया गया है। छह ऋतुओं का वर्णन किसमें है, पवन पचीसी में है। पवन मतलब हवा और ये आपके ऋतु से आपने इसको याद रखना है कि षड ऋतुओं का इसमें छप्पय छंद में वर्णन देखने को मिलता है। और श्रृंगार शिक्षा, तो श्रृंगार के साथ ही आभूषण और श्रृंगार जो भी चीज़ें होती है, नायिकाओं का वर्णन, मतलब जहाँ पर देखिए फिर से वही चीज़ है कि श्रृंगार मतलब नायिका और आभूषण एवं श्रृंगार के साथ नायिकाओं का वर्णन देखने को मिलता है हमें श्रृंगार शिक्षा में। और यहाँ पर देखिए इन्होंने यमक सतसई सत्रह सौ छः में लिखी है और इसमें लगभग सात सौ छंदों में इन्होंने यमक अलंकार का वर्णन किया है। तो ये अलंकार निरूपक यमक सतसई इनकी महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। ठीक है, तो सात सौ पंद्रह इसमें क्या है, छंद माने जाते हैं यमक सतसई में। तो देखिए वृंद ने भी आपकी क्या लिखी है, सतसई लिखी है। तो कुछ एक विद्वान इसको क्या कहते हैं, वृंद सतसई भी इसको कहते हैं। तो ये था वृंद निवाज के बारे में थोड़ी सी चीज़ें कि कौन-कौन सी इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं थी और ये क्या थे, कहाँ से ये संबंधित थे। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके बाद जो अगले रीतिसिद्ध कवि हैं, देखिए पजनेश। तो इनका जन्म अठारह सौ पंद्रह में हुआ था और ये पन्ना के रहने वाले थे। ठीक है, अगर हम इनके कविता काल की बात करें तो अठारह सौ तैंतालीस के आसपास इनका कविता काल माना जाता है। और इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं देखिए वो सिर्फ पजनेश प्रकाश है, जिसमें इनकी फुटकल जो कविताओं का संग्रह माना जाता है। और कुछ एक विद्वान इनकी जो मानते हैं देखिए जैसे कवित सवैया हो गया, नक्शिक हो गया, मधुर प्रिया हो गया, स्फुट छंद हो गया, ये भी इन्होंने रचनाएं रची हुई हैं। जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कि जो पजनेश प्रकाश है उसमें इनकी फुटकल कविताओं का संग्रह है और यही इनकी उपलब्ध कृति भी मानी जाती है। ठीक है, जो आपके कवित सवैया और नक्शिक या फिर मधुर प्रिया हैं देखिए इनका वर्णन शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज में किया है। ये चीज़ इनके बारे में कही जाती है। तो इससे ज़्यादा पजनेश के बारे में भी कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं है। एक चीज़ यहाँ से फिर से याद रखिएगा कि नक्शिक इन्होंने भी लिखी है। नृपशंभु, तो देखिए यहाँ पर भी नक्शिक लिखा है, और बुद्धभूषण, नायिका भेद और सात शतक। तो नृपशंभु के बारे में भी सिर्फ इन रचनाओं का ही जिक्र मिलता है कि इन्होंने ये रचनाएं रची हैं। हठी जी, तो राधा सुधा शतक या श्री राधा सुधा शतक भी इसको कहा जाता है, जिसमें राधा के चरित्र चित्रण का वर्णन किया गया है और इसमें एक सौ तीन छंद हैं। ये चीज़ भी आपने याद रखना कि एक सौ तीन छंद हैं और वो किस में है, कवित स्वयं में है, जिसमें राधा के वर्णन में क्या किया उन्होंने कि जो राजसी जो ठाट बाट है, राजसी ठाट बाट है ना, उसका और उसके साथ ही साथ विलास का चित्रण भी इसमें देखने को मिलता है किसमें? आपके राधा सुधा शतक में। दो चीज़ें हैं देखिए, राधा के वर्णन में जो राजसी ठाट बाट है उसका और दूसरा विलास का चित्रण, तो ये है हठी जी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए राम सहाय दास, तो इनका कई जगह राम सहाय भगत नाम भी आपको मिल जाएगा, तो वो ये दोनों एक ही चीज़ हैं, ये राम सहाय दास। तो इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए वैसे वो ककहरा ही है, और इस ककहरा को डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि ये अखरावट के ढंग का ग्रंथ माना जाता है। तो अखरावट किसकी कृति है? ये है आपकी जायसी की। ठीक है, तो ये चीज़ भी इनके संबंध में महत्वपूर्ण मानी जाती है। जो प्रमुख रचना है इनकी कहकहरा ही है। और इसके अलावा इन्होंने भी सतसई लिखी है, देखिए राम से राम सतसई। ठीक है, फिर वाणी भूषण है, वृत्त तरंगिणी है और कहकरा। तो ये चीज़ें ही इनके बारे में महत्वपूर्ण है, यही इनकी प्रमुख कृतियाँ मानी जाती हैं। आखिरी जो है देखिए विक्रमादित्य, तो इनको वाजपेयी भी कहा जाता है विक्रमादित्य को, ये आप एक चीज़ इसके बारे में नोट कर लीजिएगा। सॉरी, वो चंद्रशेखर हैं, विक्रमादित्य नहीं है। तो विक्रमादित्य तो इन्होंने विक्रम सतसई लिखी है और ब्रजलीला इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं। तो दो रचनाएं हैं देखिए ये इनकी, और सतसई की रचना इन्होंने भी की हुई है। तो बहुत सारे आपको विद्वान इसमें से मिल जाएंगे जिन्होंने सतसई लिखी है और जिन्होंने नक्शिक लिखे हैं। ये चीज़ें आपने फोकस करते जाना है। तो ये थे जो भी आपके रीतिसिद्ध कवि थे जिनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें हमने जानी। हालांकि यहाँ से प्रमुख जो नाम है वो बिहारी का ही है, और आज हम सिर्फ इनको पहले कंप्लीट करना चाह रहे थे कि जितने भी हमारे अन्य जो रीतिसिद्ध कवि हैं प्रमुख, उनके बारे में देख लेते हैं। अगले लेक्चर में हम पूरे का पूरा बिहारी के संबंध में और उनके संबंध में विद्वान क्या कहते हैं, उनकी कौन सी जो चीज़ें हैं उनके बिहारी सतसई में, हालांकि उनकी एक रचना लिखी गई है लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने देखने को मिलती हैं। शुक्ल के कथन उनसे संबंधित बहुत ज़्यादा कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो ये था पूरा का पूरा रीतिसिद्ध काव्य और उनके प्रमुख कवि। अगले लेक्चर में मिलेंगे बिहारी सतसई के साथ। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।